आई दोस्तो, सुखयत है दोस्तो फिर से में एक नया बिलोग मैं आज की ब्लोग में यह बताने वाला हूं दोस्तो जो आपका प्रसा प्रसा पड़ इसन और दोस्तो आप लोग परिशान हो जाते हैं जल्दी ख़लने के लिए तो बईशा नहीं होता दोस्तो जल्दी ख़लने के लिए आप लोग थोड़ा धीरी जरेखिये अराम से ख़ल जाएगा दोस्तो कुछ दिक्केत नहीं होगा आप लोगों का तो आप लोग खोलना चाहते हैं, तो उसका एक टाइम होता है, जो कौन सा उमर में बच्चे का जो खोलना चाहिए, और उसको खोल के साफ सपाई करना चाहिए, तो आप लोग ऐसा नहीं करते हैं, आप जल्दी जल्दी में परविक पाठ को खोलना चाहते हैं, लेकिन इसा न तो आप प्राइवेट पार्ट खोलने की कोशिस करते हो, लेकिन वो चमरी नहीं खोलेगा, वो फॉरिस्किन उसका प्राइवेट पार्ट नहीं खोल सेकता, क्योंकि वो उस तेम लागा हुआ रहता है, तो उस तेम वो चीज नहीं खोलेगा दोस्तों, आगर तुम दो साल के बाद दो साल, बच्चे को दो साल होने दो, उसके बाद आप देखेंगे आपने आप खोर इसकी जो प्राइवेट पार्ट की है, वो छोड़ने लगेगा, थोड़ा-थोड़ा साल, वो पीछे हटने लगेगा दोस्तों, वोईशाई आपका फर्मॉला है, तो वोईशाई अगे जाएगा, उतने साल वो पीछे थोड़ा-थोड़ा सा आएगा, आप उसी टेम पांच साल, छे साल के बाद देखेंगे, बहुत जल्दी आपका प्रेवेट पार्ट निया होगा, तो उसके बाद आप उसकी साफ सफ़ाई कर सकते हैं, उसमें कोई कीटानू नहीं होत है दोस्तों, प्रेवेट पार्ट का जो मुह है, वो उसके बच्चे का इसा नहीं होता, तो उसकी जो बूंद बूंद वाइट वाइट होता है वो नहीं होता उस तेम, वो पूरा सभाई पुरा होके रहता है, क्योंकि उसकी जो चेम्डी है ना वो उसको बंद करके रखता तो इसलिए वह आरंग शुसाप सफाई ही रहता है दोस्तों और दोस्तों वह गलती मत कीजिए जलजी में खोले गया तो आप दिक्कत में पढ़ जाएंगे उसका नस कट जाएगा वह ब्लोडिंग होने लग जाएगा तो क्रिका करके इशा मत कीजिए दोस्तों उसको तक तक तक